मैं आ चुकी हूँ अवेंडर मार्केट एराची का मार्केट है और बहुत ही बड़ा है बहुत ही बड़ी जगह है यहाँ पे और सारी चीजें यहाँ पे मिलती है तो आज मैं आप लोगों को सोपिंग करवाती हूँ तो हेलो फ्रेंट कैसे हुआ आप सब फ्रेंट्स में चा आने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता जब तक मतलब दो-चार लोग साथ मेना हो तो मैं आई हूँ बच्चों के साथ मार्केटिंग करने क्यूंकि मुझे घर भी जाना है तो सोची की घूमाओं और बच्चे भी बहुत दिनों से आने चाहते थे यहां पर कि आपको घूमना पड़ेगा तब जाकर आपको सारी चीजे समझ में आएंगी क्यूंकि यहां पे देखिए फ्रेंड्स यह उपर से मैंने लिया है नीचे का कितना बड़ा मार्केट है और यहां पे बहुत ही अच्छी अच्छी चीजे आपको अच्छे दामों पे मिल जाए तो मैं आप लोगों को दिखलाऊंगी शेयर करूंगी अभी तो हम सब थोड़ी देर घूमेंगे हां बच्चों मेरा बाबु छोटा ओला बोल रहा है खिलोना लेना है तो उसके लिए देख लेते हैं क्या लेना है और बेटी ने भी बहुत सारी चीजे ली हैं उसे एक ड् रसे लिए तो हम सब बहुत देर से आया हुए है कि और भी कुछ काम था और हम सब मार्केटिंग करने के बाद यहां से निकलेंगे और जाएंगे कई और भी हमें जाना है क्यूंकि इतने दिनों के बाद निकले हैं तो सोच रहे हैं कि थोड़ा बहुत भूम ले और कुछ खा पी ले उसके बाद फिर हम घर जाएंगे थोड़ी देर आराम करेंगे और उसके बाद हमें मुवी भी जाना है देखने भूल भूलेया पाट टू तो भी टाइम है तो थोड़ी दर मार्केटिंग कर लेते हैं देख लेते हैं घूम लेते हैं और उसके बाद फिर हम सब घ जाएंगे जब टायम होगा तब निकलेंगे और उसके बाद फिर हमें घर भी जाना है दुसरे दिन तो कल की ये वीडियो है कल हम सब मारकेट गहते तो आप सब अगर राची में रहते हैं तो आप लोगों को तो पता ही होगा वेंडर मारकेट के बारे में और जो लोग राच मतलब अच्छे अच्छे दामों पर मिल जाती हैं क्यूंकि बहुत से लोग होते हैं जिने कम बजेट में चाहिए समान तो यहां हर तरह के लोगों के लिए है छोटे बड़े सभी लोग ले सकते हैं तो मैं भी यहां आई हूं और देखिए फ्रेंट्स यहां पर कितने कोमेडी टाइब का था तो यह इसमें भी लोग बोलेंगी कोमेडी भी है और थोड़ा बहुत कहीं कहीं पर डर जैसा दिखलाया है लेकिन देखते हैं देखने के बाद ही पता चलेगी कि कैसी मूवी है और बच्चे भी साथ में आए हैं तो बच्चे भी देख सकते हैं क्य च तो मूजी देखने के बाद हम घर जाएंगे क्यूंकि रात हो जाएगी तो अब हम बस अंदर जाएंगे ही कि मोजड़ा ही चुकी है यहां पर देखिये मेरी बेटी डर रही है इसे कुछ ज्यादा ही डर लगता है लेकिन देखने के बाद बता चलेगी कैसी नुजी है और हम सब इंतजार कर रहे हैं टाइम का कि कब टाइम हो कि हम सब अंदर जाएं मुवी देखने कि कैसी मुवी है क्या कहानी है तो फ्रेंड्स देखिए मुवी अभी स्टार्ट होने ही वाली है और हम सब मुवी देख रहे हैं तो बेटी को देखिए कैसे बोले मुझे अभी स्टार्ट भी नहीं हुई और उसे डर लग रही है बहुत ही जादा तो मैं मूवी देखती हूं उसके बाद आप लोगों को बतलाती हूं कि कैसी मूवी है कि जैसा सुना है वैसा है या नहीं देखने के बाद ही पता चलेगा तो आप लोग भी देखिए अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज फ्रेंड जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अपना ख्याल रिखेगा बाबाई